वेलकम फो अव्यान आईस अकेडमी, स्वागत है आप सबका आज कि नई सीरीज बिजनस अंवार्μεंट की जिसमें हम लोगों ने पहले बाली जो क्लास थी उसमें हम लोगों ने डिसक्स किया था कि हमारी जो मॉनेटरी पालिशित होती है बिजनस अनवार्मेंट की उसके प् के पार्ट को हम लोग आगे continue करेंगे देखी यह जो पार्ट है वो हमारे examination point of view से बहुत ही जादा important है तो आप लोग इससे पहले वाली वीडियो जरूर देखें और ताकि इस वीडियो में हम लोग आगे continue कर सकें और आपके जो concept है उसको clear कर सकें तो चलिए मिलते हैं हम लोग इससे पहले वाली जो class थी उसमें हम लोगों ने कुछ instrument के बारे में discuss किया था कि हमारी जो monetary policy होती है उसके क्या क्या instrument होते हैं तो उसके बारे में चलिए थोड़ा सा discuss कर लेते हैं हम लोग कि monetary policy के instrument के बारे में हम लोगों ने discuss किया था कि हमारे दो type के tool होते हैं कौन कौन से qualitative tool और quantitative tool qualitative tools में हमने तीन tool के बारे में discuss किया था marginal requirement, selective credit control and moral suasion and quantitative में हमारे दो चीजा हैंगी direct और आपका indirect methods ठीक है तो उसमें हमारे direct में आपका CRR, SLR और refinance facility ठीक है तो यह आपका direct में आ जाएगा कुछ हमारे indirect method है जैसे रेपो rate है reverse repo rate है bank rate है open market operation है ठीक है MSF है base rate है और आपका MSS है तो यह सारे जो concept हैं यह सारे हम लोग already इसके बारे में हम लोग discuss कर चुके हैं ठीक है एक जो important aspect हम लोगों ने discuss किया था that is your open market operation open market operation का मतलब क्या होता है कि यहां पर जो RBI है वो directly market में जाता है और उसको बोलता है public को कि भई एक काम करो कि हम अपनी securities जो market में issue कर रहे हैं आप लोग जो वो उन securities को खरीदो लेकिन यह जो होता है वो short time के लिए ही होता है तो इसमें आपका क्या करता है कि RBI जो है अपनी security जो market में उतारेगा market में issue करेगा और public का पैसा जो market से ले लेगा market से पैसा ले लिया और उनको जो है वो money supply आपका कम कर दिया और money का जो पैसा public के पास में था access money जो public के पास में थी वो वहां से उसने क्या करा वापस ले लिया जब वो पैसा वापस ले लिया तो वो हमारा क्या हो गया open market operation ओपन market operation का मतलब है कि market में openly अपनी कुछ securities जो वो इन्हों अगर इसका उल्टा situation हो जाती है अगर मालो मार्केट में पैसा नहीं है तो RBA कहता है कि काम करो जिन जी लोगों से हमने securities मतलब issue करी थी वो securities हम अपनी वापस लेने चाहते हैं आप हमसे पैसा जो वो ले लो ठीक है तो अपनी securities जो है वो वापस ले लेगा और आपको जो पैसा जो यह गा हा देदेगा जब पैसा देदेगा तो आपके बास पैसा आ जाएगा आपकी जो money supply है वह बढ़ जाएगी तो इससे यह जो है हमारी जो money supply है वह contract भी हो सकती है और expand वी हो सकते हैं तो उसके हिसाब से हम ये सारी चीजे discuss कर चुके हैं इसके साथ हम लोगों ने एक और method use किया था जिसको हम बोलते हैं bank rate ये bank rate हमारा क्या था basically कि जिसमें हमारा ये most effective method था हमारा जो कि जिसमें RBI जो है money land करता है किसको commercial bank को commercial bank को ये बोला जाता है कि आप अपना पैसा जो है RBI जो है वो पैसा देगा किसको commercial bank को और commercial bank पैसा देंगे किसको general public को तो जिस rate पे RBI ने पैसा दिया commercial bank को उस rate को हमने क्या बोला bank rate बोला अब RBI क्या करेगा पैसा दिया जिस rate पे पैसा दिया उसको हमने बोला क्या bank rate अब उस bank rate के accordingly जितने भी हमारे commercial bank है वो क्या करेंगे अपना loan का interest का जो amount है वो decide करेंगे क्योंकि जिस rate पे उनको पीछे से मिलेगा उसके accordingly वो अपना जो profit margin है वो add करने के बाद आगे public को देंगे अगर मालो bank इनको 8% पर दे रहा है तो ये public को 12% पर देंगे बैंक इनको 12% पर दे रहा है RBI इनको 12% पर दे रहा तो ये कितने पर देंगे 15% पर देंगे तो जब पीछे से महंगा हो जाएगा तो ये आगे भी महंगा कर देंगे जब RBI ने क्या करा 8% से 12% कर दिया इंटरस्टेट आपका बढ़ा दिया जब इंटरस्टेट बढ़ाया तो आपका लोन भी महंगा हो गया लोन महंगा हो गया तो आपके money supply कम हो गई लोगों ने सोचा कि भी पैसा लेने से कोई फाइदा नहीं है अब क्या कर रहा है पहले आपका रेट जो था वह 12% था आरवे ने क्या कर दिया कम कर दिया मतलब रेट आपका घटा दिया जब रेट घट घट गया तो आपका जो percentage है वो भी आपके घट जाएगी loan आपके सस्ते हो जाएगे अब loan सस्ते हो जाएगे तो money supply आपके बढ़ जाएगी money जो है वो money का जो flow है वो आपका बढ़ जाएगा जब money का flow बढ़ेगा तो उसके हिसाब से हमारी जो monetary policies है वो भी आगे extend हो सकती है ठीक है तो यह चीज है हमारी इसमें हम लोग इससे already इससे पहले वाले जो part है उसमें हम लोग discuss कर चुके थे right okay next हम लोग बात करते हैं variable reserve requirement यह most important requirement आपकी है तो इसमें सबसे पहली जो requirement आती है वो आपके आती है CRR के एक बार तो इसकी full form पूछ ली थी क्या बताता है cash reserve ratio क्या कहता है cash reserve ratio एक ऐसी requirement होती है जो RBI कहता है कि भाईया एक काम करो RBI ने बोला किसको commercial बैंकों को कि आप अपना this much amount of percentage let's say 8% this much amount of percent जो है वो आपको हमें अपना जो पैसा है वो हमार पास रखवाना पड़ेगा तो मतलब इसमें commercial बैंक जो है वो deposit कराएगा किस के पास RBI के पास कितना जो उसमें percentage decide करी है अब यह जो percentage आपके decide करी है percentage of deposit of the commercial bank have to keep with the RBI तो यह CRR मतलब क्या हो गया वो एक minimum percentage हो गया जो कि आपको जमा करवाना ही है commercial bank को को RBI के पास तो यह कौन रखता है RBI रखता है किस चीज का जो भी उनके पास total deposits होती है उसका कुछ percentage जो है वो आपको वहाँ पर रखवाना पड़ेगा अपनी in the form of reserve ठीक है RBI विल adjust the state percentage to the control the supply available with the bank तो इसमें आपका क्या होगा कि यह जो percentage है उसको adjust कर देगा percentage कम भी कर सकता है जादा भी कर सकता है RBI ने बोला कि वह एक काम करो कि माल लो आपके पास 100 रुपे आया 100 रुपे में से आप जो 8% है वो हमारे पास रखवा होगे 8% रखवा है मतलब 100 का 8% होगे आपके 8 रुपे तो 92 रुपीज जो वो आपके पास बचेंगे अब यह 92 रुपीज ही आप जो market में supply कर सकते हो market में कितना पैसा supply करोगे 92 रुपीज रुपीज आपका 8% था अब वो हम बढ़ा कर 15% कर रहे हैं 15% का मतलब क्या है कि RBI ने बोला कि 100 का 15% होगे 15 रुपे तो आपके पास कितना बचा 85 रुपीज तो आप market में कितना पैसा supply कर सकते हो 85 रुपीज मतलब जब आपको पैसा market market में कम supply करना है तो यह जो CRR है इसको बढ़ा दो जब CRR आपका बढ़ेगा तो आपकी जो money supply है वो भी कम हो जाएगी supply कैसे कम होगी यह मैंने आपको example दिया आपको कि आपका जैसे मालो for example बैंकों के पास किसी ने 100 रुपे जमा गिये तो हमें उसने बोला कि आपको बैंकों के पास जो पैसा आता है वो जो public का पैसा है उसी पैसे को यह circulate करें जब 92 रुपीज इसने circulate करें तो बैंकों ने आर्बिया ने बोला कि काम करो जो आपका 8% था उसको बढ़ा के 15% कर रहे हैं जब 15% करा तो इसका मतलब क्या है कि 100 का जो 15 रुपीज है वो आपको reserve की form में आर्बिया के पास रखवा होगे तो उसमें आपका क्या रह रहे गए जब 85 रुपीज आपके पास रहे गए तो उसके accordingly आप क्या करोगे उसको adjust करोगे पहले आपके पास 92 रुपीज बचे थे जो आपने मार्केट में सप्लाई करें अब आपके पास कितने बचे 85 रुपीज बचे तो मतलब money supply क्या हो गई आपकी कम हो गई ऐसे ही मा पास तो आपको जो है वो कितना पैसा सर्कुलेट करोगे आप 92 रुपीज जो मार्केट में सर्कुलेट करोगे तो इस चीज को हम क्या बोलते हैं cash reserve ratio कौन रखेगा RBA रखेगा किसका पैसा commercial bank को को इतना पैसा reserve bank के पास रखवाना पड़ेगा उसको जब जरूत होगे तब वो पैसा आप उनसे ले सकते हो यह इस रेशो कम क्या बोलते हैं cash reserve ratio तो cash reserve ratio बढ़ा दी जाती है यह गटा दी जाती है as per the need and requirement of the economy money supply बढ़ानी है तो उसके साफ से इस ratio को गटा दिया जाएगा जब money supply बढ़ानी होगी तो इस ratio को मतलब जब आपको money supply adjust करनी है तो उसके साफ से adjust करनेंगे अब अगर आपका जो यह rate आपका बढ़ेगा तो आपकी जो money supply है वो कम हो जाएगी ठीक है क्योंकि rate बढ़ेगा तो आपके पास जो bank है वो कम पैसा supply कर पाएगे जब यह rate घड जाएगा तो आपके पास जो पैसा ratio है that is your statutory liquidity ratio यानि SLR statutory liquidity ratio यह ratio हमारी क्या बदाती है it is a percentage of total deposit that a commercial bank has to keep with themselves in the form of cash reserve और gold मतलब इतना पैसा यह वो ratio होती है जो पैसा आपको किसके पास रखना है commercial bank को को रखना है commercial bank को रखना है itself अपने खुद के पास ठीक है in the form of cash reserve और gold यह कहता है कि मान लोग कभी ऐसा हो आपके पास कि आपके पास जो deposit करने वाले जो person है वो कम हो जाए और निकालने वाले person जो हो आपके बास ज्यादा हो जाए तो इतना पैसा आपको हमेशा अपने पास रखना ही है कि इससे मतब आपको emergency funding के लिए आपको इतना पैसा अपने पास रखना ही रखना है तो अब इन्होंने क्या बोला इनका भी वही पंगा कि जैसे मान लोग उन्होंने बोला कि भई आई काम करो आप 8% अपने पास आपको रखना ही रखना है तो आपके पास जो वह कितना पैसा आप circulate कर सकते हो 92 रूपीज अब उन्होंने बोला कि RBI ने बोल दिया कि भई काम करो इस पैसे को बढ़ा दो यह जो पैसा 8% रखते थे अब आप आप जो वह 15% रखोगे जो जितने भी commercial bank है वो RBI के बाद क्यों मानेंगे क्योंकि RBI जो है क्या है एक apex body है उसको control करने का जो काम है सारे bankों को control और supervision करने का जो काम है वो किसका है RBI का है तो इसलिए अगर आप ज़्यादा चून चपड़चा करते हो तो RBI आपका जो license है वो अपने पास रखना है TRR जो है वो RBI के पास आप रखोगे और SLR जो है वो आप अपने पास रखोगे ताकि मतलब जो है आप in case अगर आपके emergency हो जाती है तो आप उस reserve में से वो पैसा आप निकाल सकते हो और उस पैसे को आप use आगे कर सकते हो ठीक है तो इसमें क्या करेगा increase in the SLR will the bank the fewer the fund to give the loan कि मतलब आप जितना ये percentage आपकी बढ़ेगी उतना ही कम पैसा आप market में supply कर पाऊगे और इसका उल्टा जब होता है तो इसमें आपके जो money supply को control करने का और जो चीजे हैं वो हमारी इसमें आ जाती है जब ये percentage आपकी घटेगी तो आप ज़्यादा पैसा जो market में दे पाऊगे अगर ये percentage बढ़ती है तो आप कम पैसा market में दे पाऊगे अगर ये percentage आपकी घटती है तो आप ज़्यादा पैसा market में दे पाऊगे तो ये एक तरीका होता है RBI का पैसे को control करने का और पैसे को किस तरीके से आगे continue करना है तो ये चीज़े हमारी इसमें आ जाती है तो liquidity next आता आपका LAF देखो LAF का मतलब क्या होता है liquidity adjustment facility ये हमारी एक ऐसी indirect instrument होता है हमारे money control का कि जिसके थुरू हम अपना liquidity उसको कैसे adjust करना है मतलब बैंकों के पास कितनी liquid situation में पैसा आपके पास available होना चाहिए तो उसको adjustment करने की एक facility होती है तो इसमें हमारा क्या रहता है इसको हम दो तरीके से ये operate कर सकते हैं एक होता हमारा repo rate एक होता हमारा reverse repo rate ठीक है तो इसमें हमारा जो है ये इसके थुरू हम जो liquidity adjustment facility है उसको हम आगे adjust करते हैं कि हमारे पास बैंकों के पास कितना liquid form में cash और other assets हमारा पास available होने चाहिए तो उसके हिसाब से ये सारी जो चीजे हैं वो आपकी क्या करी जाएंगी एडजस्ट करी जाएंगी तो जब liquidity को आप adjust करते हो बैंकों की तो उस facility को हम क्या बोलते है liquidity adjustment facility तो वो जो facility है वो हमारी किस में आ जाती है रेपोरेट और reverse रेपोरेट के थुरू हम ये जो चीजे हैं वो अपनी करेंगे अब ये रेपोरेट क्या होता है और reverse रेपोरेट क्या होता है को जो short term के लिए जो आपका loan मिलता है उसको हम क्या बोलेंगे इसको हम बोलेंगे रेपोरेट ठीक है इसको हम क्या बोलेंगे रेपोरेट ठीक है तो इसमें हमारा जो है RBI पैसा देगा इसको commercial बैंको को on the short term basis ठीक है तो RBI जो पैसा देगा किसको देगा commercial बैंक को देगा और जिस rate पे इसने पैसा दिया short term के लिए उस पैसे उस rate को हम क्या बोलते हैं रेपोरेट ठीक है तो यह जो rate है वो उसके हिसाबते adjust कर दिया जाता है जैसे हमारो money supply हमारे ज़्यादा है तो उसके हिसाबते यह rate उसके हिसाबते adjust कर दिया जागा money supply हमारी कम है तो इस rate को बढ़ा दिया जागा या घटा दिया जागा तो उसकी जो adjustment है वो आपकी ऐसे ही चलेगी जैसे आपकी CSR और SLR इनके accordingly आपकी चलती है ठीक है तो इसके बारे में थोड़ा सा और discuss करते है क्या कहता है रेपो rate is the rate at which Central Bank of the country ठीक है lend money to the commercial bank in the event of shortfall of the fund लेकिन यह जो है वो तब होता है जब आपका in case अगर आपको shortfall हो जाता है fund की shortage हो जाती है तो उस टेम पे आपको जो पैसा है यह emergency के लिए आपको जो पैसा है वो दे दिये जाता है ठीक है रेपो rate is used by the monetary policy to control the inflation अगर आपको inflation की situation है market में तो वहाँ पे उसको control करने का जो तरीका होता है वो आपका क्या होता है रेपो rate होता है ठीक है इसमें RBI आपके rate चार्ज करता है RBI जो है वो क्या करेगा commercial bank से interest charge करेगा RBI ने money दी किसको commercial bank को और commercial bank इसको क्या देंगे interest देंगे ठीक है तो जिस rate पे इसने RBI ने आपको पैसा दिया commercial bank को तो जिस rate पे पैसा दिया short term fall के लिए अगर आपको को short term fall हो जाता है या कोई दिक्कत आपके आ जाती है तो वहाँ पर आपको जो है वो उस rate पे जब आपको पैसा दिया जा रहा है उस rate को हम क्या बोलते है repo rate बोलते है तो ये rate आपका बढ़ा दिया जाता है same as the bank rate तो उसमें आपका जो है वो सस्ते हो जाएंगे जब लोन सस्ते हो जाएंगे तो आपका जो money supply है वो आपकी बढ़ जाएगी reverse repo rate क्या होता है reverse repo rate इतका उल्टा होता है reverse repo rate क्या होता है which the reserve bank of India borrowed fund from the commercial bank in the country मतलब इसमें जो RBI है वो पैसा लेता है किस से? commercial bankों से मतलब ये आपका commercial bank देते हैं किसको RBI को ठीक है तो ये क्या कहते हैं कि जैसे मान लो बकाइदा कभी बैंकों के पास ऐसा situation आ जाती है बैंकों के पास ज़रूर से ज़्यादा पैसा पड़ा है तो वो क्या करते हैं कि काम करो तुम अपना जो पैसा है मतलब commercial bank कहते है जिए आप हमारा पैसा जो वो RBI रख ले reserve की form में रख ले हमार पास access money है अगर मान लो मेरे पास 1.500 रुपे है मुझे 100 रुपे की ज़रूरत है तो मैं 50 रुपे जो वो RBI के पास जमा करा दूँगा जिसे हमार पास जरूर से ज़्यादा पैसा पड़ा तो हम bank में FD करवा देते या कुछ पैसा जो वो हम अपना access money जो वो अपनी bank में जमा करा देते ठीक है तो bank को में हमने पैसा जमा करा दिया अब क्योंकि इनका पैसा जमा है किसके पास RBI के पास अब RBI इनके पैसे को utilize कर रहा है जब RBI इनके पैसे को utilize करेगा तो RBI क्या करेगा इनको एक interest देगा तो वो जो interest हमारा देगा उसको हम क्या बोलते है रिवर्स रिपो रेट बोलते है ठीक है तो जब आपका जो interest है RBI देता है किसको commercial bank को उनके access deposit पे ठीक है अब जैसे आप ऐसे समझो कि जैसे मालो मैंने अपना पैसा जो है वो bank को पास जमा करा दिया जब मैंने bank के पास पैसा जमा करा दिया अब bank क्या करेगा मेरे जमा पैसे पे क्या करेगा मुझे interest पे करेगा वो जो interest मुझे पे करेगा उस interest को मैं क्या बोलूँगा reverse repo rate repo rate क्या हो जागा जैसे मालो मैंने bank से loan लिया जब मैंने bank से loan लिया तो मतलब जो मेरा जो bank था उसने मेरे को लोन दिया, अब मैं क्या करूँगा, उसको interest पे करूँगा, जब मैं interest पे करूँगा, तो वो मेरे क्या हो गया, रैपो रेट, ऐसे ही RBI जो है, जब commercial बैंकों को पैसा देता है, अपना short term fall के लिए, emergency funding के लिए, तो उनसे interest चार्ज करेगा, फिरी में तो पैसा क्या हुआ कि RBI ने अपना जो पैसा ले रखा था, commercial बैंकों से, commercial बैंकों को यह बोल दिया, कि अगर किसी भी person के पास, किसी भी bank के पास, अगर access money deposit हो जाती है, तो आप एक काम करो कि उस पैसे को आप मेरे पास जमा करवा दें, अगर access money आपके रहेगी, तो उस पैसे को मै अपने पास रख लूँगा, और जितना भी पैसा आपका रहेगा, तो वो पैसा को आपको जो क्या कर दिया जाएगा, interest आपको दिया जाएगा, जितने टाइम के लिए मैं आपका जो पैसा है, वो हमार पास रखा रहेगा, तो commercial बैंक ने पैसा दिया किसको, RBI को कौन सा प deposit कर दिया जाएगा, जब RBI के पास मैंने money deposit करी, तो RBI ने बोला ठीक है भी आपका पैसा हमार पास जमा था, अब उसमें जितने टाइम के लिए मैंने आपसे पैसा लिया है, तो वो जो पैसा मैंने आपसे लिया है, वो पैसा क्या करोगे आप, उस पैसे को मैं जो आपको interest pay करूँगा, तो देखो इसमें यह जो confusion है, इस confusion को आप दूर कर लेना, कि RBI ने commercial bank को पैसा दिया, जिस rate पे पैसा दिया, वो हमारा क्या हो गया, repo rate, अब commercial bank ने अपना पैसा deposit कर दिया, in the form of reserve, किस के पास, RBI के पास, तो RBI ने उसके पैसे को utilize किया, RBI ने जो पैसा utilize किया, उसके बदले में वो क्या देगा, interest देगा, चाहे वो utilize करो, या utilize मत करो, लेकिन उनके पास जमा है, तो जितने time के लिए जमा है, उतने time पे RBI जो हो, उनको interest पे करेगा, वो जो interest पे करेगा, उसको हम क्या बोलेंगे, reverse repo rate, तो is it clear to all of you, कि आपका जो repo rate होता है, वो क्या होत होता है, तो repo rate जो होता है, वो shortfall की situation में ही होता है, और वो जो आपका है, normal situation होता है, without collateral security, ठीक है, bank rate जो है, वो आपका normal, उसमें रहता है, normal condition में आपका रहता है, लेकिन उसमें कोई collateral securities आपके नहीं ली जाती है, ठीक है, तो यहाँ पर जो है, एक example के through आपको समझाते हैं, जैसे central bank ने loan दिया किसको commercial bank को for the landing to the public, central bank ने बोला कि वहाँ एक काम करो, कि RBI ने बोला किसको commercial bank को, मालो commercial bank उसमें बोला, हमारा SBI को, कि वहाँ आप एक काम करो, इतना पैसा जो हो market में आप supply कर दो, rate of interest जो आपका रहेगा, वो उसमें जो भी rate of interest उसमें बोला, कि वहाँ ह क्या बन जाएगा, रैपो rate बन जाएगा, ठीक है, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, कि RBI ने loan दिया किसको 8% पे SBI को, RBI ने जो वह 8% पे जो वह SBI को दिया, ठीक है, अब SBI ने उस पैसे को क्या करा, टू Mr. A को पैसा दे दिया 11% पे, SBI ने Mr. A को दे दिया 11% पे, ठीक है, अब RBI ने जो पैसा SBI को दिया तो उसको हम क्या बोलेंगे रैपो रेट और बैंक रेट ठीक है क्योंकि उस पैसे को जो है अब वो डिपेंड करता है कि short term की situation में लिया था कि मतलब आप emergency में लिया था या वो आपने normal condition में लिया था अगर emergency में लिया है shortfall हो गया है तो रैप पर who determined the repo rate उसने किस ने determined किया Central Bank ने determined किया मतलब RBI ने determined किया किसके लिए SBI के लिए उसने बोला कि भया हम इतने पर आपको देंगे अगर चाहिए तो हां बोलो नहीं चाहिए तो टाटा वाय वाय ठीक है उसने बोल देंगे हम आपको जो इतने 8% पर हम देंगे ओके अब य ये को बोला लोन तो हम आपको देंगे लेकिन हमारा जो rate of interest रहेगा वो कितना रहेगा 11% रॉय जो हम आपको कर देंगे तो इन्होंने SBI ने जो आपको public को दिया तो इसको ये जो है वो landing rate हमारा हो जाएगा तो ये landing rate जो हो कौन determine करता है ये हमारा हर bank अपने आप determine करता हो सकता है कि SBI का जो rate है वो आपका अलग हो CD bank का आपका अलग हो ICICI का अलग हो HDFC का अलग रहता है ठीक है bank जो public को देते हैं वो rate कौन decide करता है उसमें आपका stock market investment market और आपका जो है वो RBI bank itself तो ये जो है वो bank itself decide करते है इसलिए आपने देखा हो हर bank का जो interest rate होता हो आपका अलग अलग रहता है ठीक है लेकिन ये जो आपको पैसा दिया गया ये पैसा repo rate और जो bank rate हो कौन determine करेगा वो R lending rate है आगे जिस rate पे दिया जाएगा उस rate को हम क्या बोलेंगे उस rate को हम क्या बोलेंगे lending rate बोलेंगे या rate of interest on loan rate of interest on loan पे जो भी हमारा पैसा दिया गया है वो सारा हमारा इसके हिसाब से determine किया जागा I hope you guys understand the bank rate और repo rate ठीक है कि उसमें lending rate का उस पे क्या फरक पड़ेगा अब वो बोलेंगे ठीक अब यह आप बढ़ा देगे हम आगे भी बढ़ा देंगे तो जब आगे बढ़ा देंगे तो money supply जो वो हमारी control हो जाएगे money supply आपकी कम हो जाएगी तो इस चीज़ को हम क्या बोलेंगे रेपूरेट या bank rate ठीक है अब हम बात करेंगे कुछ qualitative methods के बारे में बात करेंगे इसते पहले जो हमने बात करी वो किसके बात करी वो quantitative method की बात करी लेकिन यहाँ पर जो हम बात करने वाले हैं qualitative methods की बात करने वाले हैं ठीक है तो qualitative instrument जो होते हैं इसको हम क्या बोलते हैं selective instrument भी कहा देते हैं जो हमारे RBI जो है अपनी monetary policies को control करने के लिए हमारा help करेगा मतलब RBI कुछ ऐसी policy भी बनाता है जहां पर वो interest वगरा कुछ चीज़े नहीं लेता है वो दूसरे तरीके अपनाता है उसमें क्या करेगा वो कुछ ऐसी guidelines सयार करेगा कुछ ऐसी preparation करेगा जिसमें वो बोलेगा कि भया आपको य अगर नहीं करते तो आप बहार हो जाओगे तो इसमें आपका क्या करेगा these instruments are used for discriminating between various users of credit मतलब इसमें आपका क्या होता अच्छा ये भी एक बार question आया था कि जब commercial bank आपके discriminate करते हैं on the basis of user किसी user को rate of interest आपका कम दिया जाता है किसी user को rate of interest आपका ज्यादा दिया जाता है तो उसमें उस type की policies को हम क्या बोलते हैं तो वो भी आपकी monetary policy के under ही आती है लेकि monetary में वो qualitative aspect को cover करती है ठीक है for example they can be used by the for favoring export over the import और essential over the non-essential credit supply this method is influenced on both borrower and the lender अब कई भर क्या कहता है bank आपको किस purpose के लिए loan चाहिए आपने बोल दिया जी मुझे जो एक machinery घरिजन है उन्हों बोल दिया नहीं मिलेगा आपको मिलेगा आपको नहीं मिलेगा तो इससे आपका क्या राएगा कि अगर आप import के लिए लोन लेने जाओगे वो सकता है आपको माना कर दे अगर आप एक्सपोर्ट के लिए लोन लेने जाओगे तो बोलेगा त्रीक भी आप necessary document जवां कराई है हम आपको जो वो provide कर देंगे ठीक है तो इसमें bank जो है वो partiality कर सकता है जैसे जैसे guidelines आएंगी RBI की तरफ से वैसे वैसे जो commercial bank है उसके इशारों पे नाचना शुरू कर देंगे तो जितने भी जो commercial bank रहते हैं वो as far the guidelines of the RBI moment करते हैं तो RBI ने बोल दिया कि भी आप पैसा दो तो वो आगे पैसा देंगे अगर RBI ने बोल दिया कि भी आप सिलेक्टिव पैसा दो तो वो सिलेक्टिव पैसा देंगे RBI की जैसे guidelines आएंगे जैसा आपका condition रहेगी उसके हिसाब से जो condition है वो हमारी आगे continue कर दियाएंगे तो उसमें ये बोला जाता है कि भी आपको जो है export के लिए हो सकता है कि favor करे और import के लिए आपको favor ना करे इंपोर्ट के लिए वो हो सकता है बोल दे कि भी जी ठीक है भी हम आपके आगे से पूछ के बताएंगे और ये ये document आप जो जमा करा हो उसमें हो सकता है कि time में delay कर दे और आपको बोल दे कि जितना जो काम आपका पंदरा दिन में होना चाहिए था उसको वो बोल दे कि भी या डेड़ से दो महीन आपका लग जाएगा अब कई बार हो सकता है कि भी मेर पास इतना time नहीं है तो मैं उसको जो वो मना कर दूँँगा export के लिए जो काम आपका महीने भर में होना चाहिए उसको बोल दे कि ये आपको 10 दिन में आपको मिल जाएगा तो यहाँ पर आपका जो ये जो methods होते हैं इस से आपका जो borrowers हैं और जो landers हैं दोनों को effect देखने को मिलता है क्योंकि जिसको पैसा चाहिए और जो पैसा देगा दोनों पर effect इसको देखने को मिलेगा अब मालों उपर से जैसी guidelines आई है कि पैसा access देना है आपको पैसा देना है market में तो ये उसी हिसाप से बात करेंगे पैसा नहीं दे रहा है मार्केट में तो ये उसी साप से guidelines करेंगे उनको बोल देंगे बहिए एक काम करो फोटोगोपी लाएओ औरिजिनल लेकर आना औरिजिनल लाएओ फोटोगोपी लेकर आना अच्छा ये चीज़ है आपको इतना पड़ेगा तो कई बार ये जो चीजे हैं वह बहुत सोचने समझने के यमारी चीजे रहती हैं कई बार बैंक आपको morally आप नहीं चलती है या दुकान आपकी नहीं चलती है तो हम तो बरवादी हो जांगे आपके चक्कर में तो हम ऐसा नहीं कर सकते हैं तो जब इनको market में नहीं देना हो, तो इस तरीके से play करते हैं और जब इनको market में पैसा देना होता है, तो यह क्या करेंगे, वह उसके साब से ही market में जो अपना role play करेंगे, ठीक है, तो क्या कहता है, change in marginal requirement, यह बहुत important चीज है, marginal पहले तो आप ये समझो कि marginal requirement होता क्या marginal requirement का मतलब होता है कि जैसे मान लो हमारा कोई loan है अब ये loan है इसके बदले में क्या रखवाएगा bank आपसे security रखवाएगा ठीक है अब bank जो security रखवाएगा loan का amount और security का amount वो जो difference होता है उसको हम बोलते है marginal requirement अब जैसे मान लो for example आपने bank को apply किया 5 lakh के loan के लिए bank ने बोला भया एक काम करो कि आप कोई भी security 7 lakh की कोई security है वो हमारा पास रखवा दो अब public बोलेगी भया मेरे पास अगर 7 lakh रुपे की security होती तो मैं आपसे 5 lakh का loan लेता नहीं लेता तो उसके हिसाब से वो क्या करेगा यह जो requirement यह जो gap है loan का और security amount का उस amount को हम क्या बोलते है marginal requirement जब इनको पैसा market में जादा देना होता है तो यह क्या करते हैं इस security उसको कम करते हैं बोलेगे भया एक काम करो 5 lakh का loan है आपका तो 5 lakh के loan के लिए आप कोई भी 1 lakh तक की security आप जमा करवा दो 1 lakh तक की security कोई भी person जो हो आपका easily जमा करवा सकता वो क्या बोलेगा लो जी भाई साब आपकी 1 lakh के security और 5 lakh का में loan दे दो जब इनको नहीं देना होता है तो वो क्या करेंगे 5 lakh के security के लिए आपका जो amount है यह जो gap है वो आपका बढ़ा देंगे जब gap बढ़ेगा जब gap आपका बढ़ता है तो उसमें वो क्या करेंगे आपको जो है वो money supply आपके कम कर देगा और जब gap घटेगा आपका marginal requirement आपकी घटेगी तो उसके हिसाब से वो adjustment आपका हो जाता है तो आपको जो money supply जब उनको बढ़ानी होगे तो यह gap घटा देगा जब money supply उसको कम करनी होती है तो यह gap बढ़ा देगा तो क्या कहता है margin is the requirement certain proportion of the loan amount that is not offered or financed by the bank change in the marginal can lead to the change in the loan size the instrument is used to encourage the credit supply for the necessary sector that can be done by the increasing or marginal unnecessary sector or reducing the margin of the needy sector तो देखो कई बार क्या होता कि जिसको ज़्यादा requirement है या जिसको कम requirement है उसके हिसाब से यह क्या कर सकते है अपनी जो वो adjustment अपनी कर सकते है तो उसके हिसाब से यह जो है वो अपना देख सकते है कि हम जो वो कौन-कौन से sectors जिसको जरूरूरत उसको जरूरत नहीं है उसको भी देखो तो उसके साब से बतब जो वो RBI जैसा direct करेगा जैसा guide करेगा आपको जैसा उसमें आगे आपको guide किया जागा तो उसके साब से यह चीज़े आपकी आजाती है नेक्स आता आपका moral situation moral situation का मतलब आपका क्या हुआ moral situation जो है वो commercially आपको एक pressure create किया जाता है कि आपको rules and regulations है वो आपको बहुत strictly follow करने हैं अगर आप बैंकों की guidelines को follow नहीं करते हो तो आपको बोल दे जाता है भाईया एक काम करो आपके बसकी बात नहीं है आप अपना license cancel करवाओ आप आराम से बढ़ दो अगर आपको banking का business चलाना है तो आपको हमारी guidelines के accordingly काम करना ही पड़ेगा उपर से आपके बस pressure आता है कि आपको ये करना है मतलब करना है आप अपनी मर्जी से कोई भी जो चीज़े वो नहीं कर सकते हो तो उसमें पोल दे जाता है आप अपनी मर्जी से काम नहीं चला होगे ऐसा नहीं है मार्केट में इंफलेशन जा रही है और आप अपनी मर्जी से कोई भी policy जो आपको बताई है उसी policy के accordingly आपको क्या करना पड़ेगा एक्ट करना पड़ेगा अगर आप एक्ट नहीं करते हो तो आप मार्केट से बाहर हो जाओगे ठीक है आरबियाई implies pressure on the Indian banking system without taking any strict action for the compliance with the rule तो मतब जो भी हमारे जो rule है जो भी regulations आपके लिए बनाया गया है तो उसके इसाब से आप क्या करोगे उसको control करोगे और guidelines अपनी तैयार करोगे कि उसके इसाब से आपको जो भी rules and regulations है उसको आप अपना तैयार करोगे तो उस चीज़ को हम क्या बोलते है moral solution बोल देते है ठीक है तो marginal requirement आपको समझ आए marginal requirement का मतलब होता है कि जो जितना loan आपको दे रहा है और जितनी requirement आपको है आपकी collateral security जितनी रखवाएगा तो उसके difference को हम क्या बोलते है marginal requirement तो marginal requirement जो है वो आपकी कम जादा आपकी हो सकती है ठीक है तो उसके हिसाब से RBI जो है वो ये भी आपको guidelines बना सकता है कि जो needy sector है उ उसको कितनी requirement है मतलब वो हो सकता है कि वो आपको बोल दे कि अगरिकल्चर सेक्टर को आपको इतना पैसा देना है और इस sector को आपको इतना पैसा देना है तो RBI feels that more credit supply should be allotted to the agriculture sector and RBI will reduce the margin and even 80 to 90% loan can be allotted तो मतलब RBI ने बोला कि अगर हम 100 पे loan दे रहे तो 100 में से हम आपको जो ह देंगे तो वहाँ पर जो है वो यह चीजे आपके इसमें आ जाते तो उसको हम क्या बोल देंगे मार्जरल requirement बोल देते हैं कि कि अच्छा इसमें एक चीज और आपके आती है जिसको हम बोलते हैं क्रेडिट राश्टनिंग और एक चीज आती है आपके quota system RBI हो सकता है कि आपको एक guidance तयार करें और आपको बोले कि भाईया एक काम करो कि जिसने जिस loan के लिए आपका apply किया है उसके हिसाब से आप उसके credit की राश्टनिंग कर दो राश्टनिंग कर दो मतलब आप जो है एक ऐसी system आपका तयार करो कि जैसे मान लोग किसी person ने पांच लाग के लिए उनके लिए apply कर रहा है तो उसको कितना पैसा आपको देना है ये guidelines तयार करता है कौन RBI तयार करेगा क्या बोलेगा RBI कि भया एक काम करो कि 5 लाग के लोग के लिए अब हो सकता कि उसने बोल दिया कि 2.5 जो हो आपको देना है मतलब 50% आपको लोग देना है अगर मैं 10 लाग के लिए apply करूंग तो 5 लाग देगा 5 लाग के लिए apply करूंगा तो 5 लाग तो उसके साब से मेरा जो हो क्या हो जाएगा मैं credit को जो 1-2 की ratio में divide करते हूं मतलब किसी ने 2 रुपे के demand करें तो हम उसको 1 रुपया देंगे तो ये जो चीजे होती है इसको हम बोलते है credit राशनिंग अब कई बार होता है कि जब इन कर सकते हो या वह हो सकता है कि वह आपको यह भी बोल दे कि एक काम करो की आपने 5 लाग के लोन के लिए apply करा तो कई बढ़र बैंक आप आपसे पूछता है कि आपको 5 लाग के ही ज़रूत है या आपको ज्यादा की ज़रूत है जब उनको ज्यादा पैसा देना होता market में तो तो बोल देंगा, आपको ज्यादा मिल जाएगा, क्यों नहीं मिलेगा, आपको 7 लाग दे दे, आठ लाग दे दे, तो वो जिसकी जैसी फैसिलेटी रहती है, वो उसके साफ से आपको जो लोगने वो आपको दे देगा, यह हो सकता है कि वो आपको influence करें, extra amount लेने के लिए, कि यह उसके साफ से adjust करते हैं, मतलब देखते हैं कि वो कहां-कहां पे आपको जो money supply है, वो कम करनी है, यह कहां-कहां पे आपको money supply बढ़ानी है, तो उस term को हम बोलते हैं, credit rastering, ठीक है, तो यह जो तीन term है, वो आपकी इसमें आ जाती है, और उसके accordingly यह जो सारी चीज़े हैं वो यहां पर discuss कर ली जाती है, चीक है, ओके, next है आपका fiscal policy, यह fiscal policy हमारे क्या होते हैं, यह भी हमारे important policy होते हैं, यह policy हमारे क्या बताते हैं, यह हमारे बताते हैं, use of the government spending and taxation policy to influence the economic condition, मतलब इसमें कौन बनाएगा, government बनाएगी, यह जो policy है, fiscal policy कौन बनाता है, हमारा RBI बनाती हैं, वो, sorry, इसमें हमारा government of India बनाएगी, चीक है, monetary policy किसमें बनाई, RBI ने बनाई, fiscal policy कौन बनाएगा, government of India बनाएगा, तो इसमें हमारा current year के लिए आपको सबको बताए कि भी budget आपका तयार किया जाता है, उसमें government जो आपना यह बताती है, कि आने वाले time के लिए इतना इतना खर्चा हम करने वाले हैं, यह हमारा source of income रहेगा, इतना इतना पैसा जो हम आपके उपर खर्च करने वाले हैं, तो वो जो खर्च हम करेंगे, उस चीज को हम क्या बोलेंगे, use of government spending and tax policies to influence the economic condition, मतलब इसमें दो ही हतियार रखते हैं, वो, एक तो public government spending कितनी रहेग हम खर्चा कहां कहां पर करेंगे और revenue का source हमारा क्या क्या रहेगा, तो उसमें हमारा जो वो tax system हमारा आ जाता है, ताकि हम जो अपनी economic growth है, उसको हम control and coordinate कर सके, हम देख सकते हैं, हमारे जो economy है, उसकी जो situation है, वो हम कैसे करेंगे, तो macro economics condition, these include aggregate demand for goods and services, employment, inflation and economic growth, तो यहां पर हम जो वो economic growth, आपकी inflation, employment, आपकी national income, इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए, यह सारी जो policies है, वो आपकी बनाई जाती है, तो इसमें recession के time में हमारा क्या करता है, government में lower the tax rate, जब आपका recession चल रहा है, market में मन्दी है, लोग के पाए पैसा नहीं है, तो जो tax rate है, वो आपका घटा दिया जाएगा, मतलब tax rate आपका घटा दिया जाएगा, tax rate आपका reduce कर दिया जाएगा, किसमें recession के time पर, ठीक है, और इसमें हमारा जो हो to encourage the demand and हमारी जो economic, super economic activities है, उसको induce करने के लिए आपकी जो public expenditure है, वो आपको बढ़ा दिया जाए, क्यों public expenditure बढ़ाएंगे, तो आ आपके पास पैसा आएगा, पैसा आएगा, तो आप demand करोगे, ठीक है, अगर inflation होता है, तो inflation है, तो market में हो सकता है कि tax rate आपका बढ़ा दिया जाए, और आपके जो spending है, वो आपकी cool down कर दिया जाए, economy को, ठीक है, जब आपकी, जब क्या होता है, कि जब market में inflation है, आपका market मे आप जो पैसा expenditure करोगे, वो बहुत सो समझके करोगे, ठीक है, तो यहाँ पर आपकी जो चीजे हैं, वो इसमें आ जाएंगे, तो fiscal policy is often contracted with the monetary policy, तो इसमें हमारी जैसी monetary policy रहेंगे, उसके साब से आप fiscal policy जो अपनी बनाओगे, which is enacted by the central bank and not elected government officially, तो यहाँ पर यह जो है, monetary policy RBI बनाएगी, और इसके accordingly जो fiscal policy है, वो आपका कौन बनाएगा, government of India बनाएगे, जैसे हमारी market में situation चल रही है, जैसा अगर inflation चल रहा है market में, तो inflation के accordingly policy बनेगी, अगर market में deflation चल रहा है, तो deflation के accordingly policy चलेगे, तो हम यह सारी चीजे अपनी spend कर देंगे, और अपने accordingly हम जो fiscal policy चीजे उसको बनाएगे, ठीक है, तो यह चीजे आपकी इसमें आ जाती है, तो यह वाली जो slide है, वो आपकी एक जो मैंने आपको बदाया था, राश्निंग of credit, यह आपकी वहां की slide है, ठीक है, तो RBI क्या करता है, कि अपना जो credit amount है, वो guarantee कर देता है, कि आपको जो credit limit आप को जो वो fix कर देता है, आपको बोल देता है, कि आपकी जो राश्निंग है, वो credit की कितनी करनी है, और regulation of the consumer credit, यह भी एक तरीका होता है, कि हमारे consumer credit को regulate किस तरीके से करना है, तो यह चीजे भी आपकी, यह मैंने आपको बता दी है, कि आपको higher purchase, installment system, और आपकी जो down payment है, उस ठीक है, तो हम लोगों ने इसके बारे में discuss किया, कि जो fiscal policy है, उसमें हम लोग जो क्या करेंगे, कि जो government है, वो अपना सारा plan बताएगे, आपको एक expenditure का pattern बताएगे, उसमें यह बता दिये जाता है, कि हम आने वाले time के लिए, क्या-क्या expenditure करने वाले coming years में, और क्या-क्या ह हमारा जो tax structure है, क्या-क्या रहने वाला है, अगर हमारी inflation है, तो हम अपना जो tax rate है, वो बढ़ा देंगे, ताकि हमारी जो demand है, वो market में control हो जाए, और अपना जो public expenditure है, वो हम बढ़ा देंगे, ताकि वहाँ पर जो government है, अपना expenditure बढ़ा देगी, लोगों को employment मिलेगा, लोग तो हम जो fiscal policy है, वो क्यों हम बनाते हैं, या उसका objective क्या रहता है, maintain or stabilize the price level, जो हमारा price level है, उसको बढ़ाने के लिए, या उसको maintain करने के लिए, उसको stable करने के लिए, हम क्या करेंगे, fiscal policy बनाएंगे, next आपका जो economic development है, मतलब economy की growth करने के लिए, economy की development है, उसको करने के लिए हम fiscal policy अपनी बनाएंगे, मतलब वहाँ पर हम देखेंगे कि हमारी जो fiscal policy है, वो कैसे आपकी increase होगी, हमारा जो economic development है, उसको कैसे बढ़ाना है, क्योंकि अगर public expenditure करा जाएगा, तो हमारी economy में growth and development भी होगी, अगर public में already वैसा है, तो government अपना expenditure कम कर देती है, taxes को बढ़ा इसके बाद अपना expenditure कम कर देगी, ठीक है, अपना expenditure कम कर दिया, उधर taxes बढ़ा दिया, तो उससे जो money supply है, वो आपकी उस हिसाब से adjust हो जाती है, ठीक है, इससे लोगों का जो standard of living है, वो आपका बढ़ेगा, क्योंकि public expenditure करेगी, लोगों के पास employment आएगा, income बढ़ेगी, income ब मतब आपका जो equilibrium level है, आपका balance of payment में, वो भी हमारा fiscal policy के तुरू बढ़ जाता है, मतब हमारा जो fiscal policy कैसी रहेंगे, हमारा expenditure कैसा रहेगा, हमारा जो inflow of fund हमारा कैसा रहेगा, और outflow of fund हमारा कैसा रहेगा, तो उसके हिसाब से infrastructure में, और किस किस में हम कितना पैसा हम खर्च करन लेते हैं, तो उसके हिसाब से हम सारी चीज़े यह देख लेते हैं, कि हमारा जो pattern है, हमारा जितना भी system है, fiscal policy का balance of payment में, हमारा equilibrium रहना चाहिए, कि जितना हमारा equilibrium है, balance of payment का, वो हमारा equilibrium fiscal policy के तुरू government plan करती है, ठीक है, boosting employment level, इस से हम जो employment level है, उसको boost करने के कोशिश करते है कि fiscal policy के तुरू government जो वो नहीं नहीं policy आपकी generate कर रहती है, आपको जो employment level है, वो generate किया जाएगा, और आपको ज़ादा से ज़ादा जो employment है, वो आपको दी जाएगी, ठीक है, तो इसमें हम यह सारी चीज़े अब इसमें discuss करते हैं, इसके साथ साथ हमारा जो maintain और stabilize the economic growth rate, monetary policy का काम नहीं है, यह आपका fiscal policy का आपका काम रहता है, तो इसमें कई बार यह पूछ लेता है, कि which of the following is not an objective of fiscal policy, और which of the following is the objective of fiscal policy, तो यह आपको थोड़ा सा इन सब चीज़ों के बारे में ध्यान रखना है, तो इसमें हम अगर tool की बात करें, तो हमारे दो तरीकी की tool रहते एक होता taxation policy, एक होता public expenditure, taxation policy में हमारा क्या रहेगा, यह हमारा revenue से हमारा क्या रहेगा, हमारा government का source of income या हमारा inflow pattern हमारा रहता है, कि government यह देखते हैं कि हम जो खर्चा करेंगे, हमारा पैसा भी तो आना चाहिए, जब तक हमारा पैसा नहीं आएगा, तब तक हम क्या करेंगे तब तक हम खर्च कहां से करेंगे, तो government अपना सारा जो inflow taxation policy है, उसको revenue और inflow के बारे में बचाती है, तो taxation हमारा दो तरीके की taxes रहते हैं, हमारे direct taxes रहते हैं, और एक हमारे indirect taxes रहते हैं, direct taxes का मतलब क्या होता है, जो directly assesses से charge किये जाते हैं, और आप directly government को दोगे, मतलब there is no intermedi between assesses and the government, यह हमारा assesses है, यह हमारा government है, government ने इसके उपर tax लगाया, ठीक है, और इस tax को directly, इसने assesses ने government को दे दिया, इसमें कोई intermediaries नहीं था, और इस tax burden को आप आगे shift नहीं कर सकते हैं, तो इसमें आपका क्या आजाएगा, income tax आपका आजाएगा, corporate tax आपका आजाएगा, security transaction tax आपका आजाएगा, capital gain tax इसमें आजाएगा, wealth tax आपका इसमें आजाएगा, तो इसमें इस तरीके की जो चीजें हमारी रहने वाली हैं, वो आपका income tax है, corporate tax है, security transaction tax है, capital gain tax है, wealth tax है, these all are the example of direct tax, ठीक है, तो जो assessi होता है, और जो government होती है, उसके बीच में कोई भी person यहाँ पर intermediaries नहीं होता, आप directly government को जो दोगे, और सबसे बड़ी बात इस burden को आप आ tax pay करेंगा, उस पर मैं ही tax pay करूँगा, next आता आपका indirect tax आता है, indirect tax क्या होते हैं, आपसे indirectly charge के जाते हैं, जैसे यह आपका manufacturer है, यह आपकी government है, manufacturer ने क्या गौर्मेंट ने क्या बोला कि भईया एक काम करो, goods and services पर आपको जो वो tax pay करना पड़ेगा, उसने बोला ठीक है, तो ना जो taxes का burden था, वो किसके उपर shift कर दिया, consumer के उपर shift कर दिया, हाला कि यहाँ पर भी consumer ही tax pay कर रहा है, और यहाँ पर भी जो वो आपका consumer आपको जो वो income, आपना जो भी expenditure है, उस पर आपका दे रहा है, तो इसमें आपका क्या हुआ, consumer ने जमा किया, किसको, manufacturer को, manufacturer ने किसक shift कर दिया, तो उस चीज़ को हम क्या बोलते है, indirect tax हम बोलते है, यह goods and services पर बोलते है, यह हमारा income पर और wealth पर लगता है, इसके तापते है, आपका जो public expenditure है, वो भी हमारा plan करना पड़ेगा, public expenditure में government क्या करेगी, एक तो revenue expenditure है, एक आपका capital expenditure है, revenue expenditure और capital expenditure क्या होता है, capital expenditure का मतल है, कोई long term investment company कर रही है, और long term किसी project में company ने पैसा लगा रखा है, ठीक है, जैसे मालो कोई आपने plant खरीद लिया, कोई machinery, कोई equipment खरीद लिया, कोई road बनवा दिया, मतलब जिसका benefit आपको आने वाले time के लिए मिलेगा, तो ऐसा expenditure, उसको हम क्या बोलेंगे, capital expenditure, revenue expenditure का मतलब क् expenditure, जो आपका revenue and nature recurring in nature होता है, मतलब आफटर ए particular period of time, यह हमारा recurring in nature होता है, और यह हमारा non-recurring होता है, मतलब एक बार आपने खर्चा कर लिया, building purchase करी, capital expenditure, building की जो maintenance होकर आप करवारे हो, वो सारा आपका recurring है, मतलब वाइट वास होकर यह सब चीज़े आप करवारे हो, after particular period of time, वो revenue expenditure है आपका, ठीक है, तो इसमें आपको जो revenue जो होता है, वो recurring in nature होता है, R for revenue, और R for recurring, capital expenditure जो होता है, capital का मतलब होता है, long term, ठीक है, आपका यह जो expenditure होते है, वो non recurring in nature होते है, government जो वो आपके, आपका जो है, building बनवाना और उसमें वो करना, वो सारा आपका किस में आजाएगा, capital expenditure में आजाएगा, जो revenue छोटे मोटे खर्चे आपके होते हैं, वो आपके जो वो इसमें आजाते हैं, ठीक है, तो इस और बन जाएगा, बंसे जो fiscal policy होते हैं, उसको दो तरीके से plan किया सकता है, एक तो आपका taxation policy, एक आपका पबलिक expenditure, आपका किस तरीके से किया जाएगा, उसमें revenue expenditure और public expenditure आपका आजाएगा, तो ऐसे ही जैसे हमारी expansionary policy और contractionary policy मैंने आपको बताई थी किसमें monetary policy में मैंने आपको बताई थी कि दो तरीके की policy होते हैं एक expansionary एक contractionary ऐसे ही fiscal policy भी हमारी दो तरीके की होते हैं कौन-कौन सी expansionary fiscal policy और contractionary fiscal policy. Expansionary fiscal policy का मतलब क्या होता है कि इसमें policy में आपका जो economic growth है उसको बढ़ा दिया जाता है आपकी जो public expenditure है उसको बढ़ा दिया जाएगा taxes आपके कम कर दिये जाएंगे. ठीक है हो सकता है कि दोनों को हम करें public expenditure आपका बढ़ जाएगा और taxes आपके कम हो जाएंगे इसमें आपका जो public expenditure है वो क्या हो जाएगा और आपके taxes जो हो जाएगे जब एक तो taxes कम हो गए और दूसरा आपके income के जो source है वो भी आपके generate हो गए जो आपके पास जो income आ रही है उसमें आपको कम टेक्स देना है तो वह भी फायदा आपका ऊपर से government ने यह बोल दिया कि हमें काम करेंगे इसी sector में आपके जो employment है वो हम generate करेंगे तो यह सारी चीज़ आपकी इसमें आ जाती है ठीक है तो उसको हम क्या बोलते है Expansionary Fiscal Policy यहाँ पर हम जो वो इन चीजों को expand करते हैं आपकी जो public expenditure वो बढ़ा दिया और जो आपका taxes है वो हमने कम कर दिये ऐसे ही हमारी जो है वो Contextionary Policy हमारी हो सकती है कि अगर हम इसका उल्टा करेंगे मतलब आपका जो public expenditure आपका public expenditure हमारा कम हो जाएगा और tax हमारा बढ़ जाएगा तो उसको हम क्या बोलेंगे Contextionary ठीक है तो ऐसी policy को हम क्या बोलते है Contextionary और यह जो policy है मतलब आपका public expenditure बढ़ गया tax आपका कम कर दिया तो उसको हम बोलते है Expansionary Fiscal Policy राइट तो हम differentiate करते हैं किस में monetary policy में और आपकी fiscal policy में तो बहुत सारी चीज़े हमने कर रखे हैं देखो fiscal policy हमारा क्या होता कि हमारे जो economic growth by influencing demand and employment या हमारी जो demand और जो employment level है उसको हम influence करेंगे यहाँ पर जो primary aim हमारा रहेगा वो किसको रहेगा demand को लेके और हमारा employment को लेके रहेगा लेकिन यहाँ पर जो monetary policy है उसमें हमारा inflation और हमारा जो sustainable जो price है उसको कैसे हमें control करना है हमारी जो money supply है उसको कैसे control करना है इन चीज़ों के बारे में डिसकस किया जाता है इसको government of India बनाएगी यानि GOI इसको हमारा RBI बनाएगी यहाँ पर fiscal policy के tool क्या रहते है हमारे spending और taxation रहता है और monetary policy के आपके जो money supply कैसे बढ़ानी है कैसे कम करनी है तो उसके जाब से जो चीज़े आपके फिसकल policy को budgetary policy भी कह देते हैं कि और monetary policy को credit policy भी कह देते हैं तो यह आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है तो इसमें आपका जो jobs है और आपका जो increase wages inflation हो गार यह सारी चीज़े आपके आजाती है इसमें rate of loan, houses, car और education वगरा पर interest rate आपका कम हो गया जादा हो गया बढ़ गया आपका फिसकल policy में government के जो influences रहते हैं वो बहुत जादा extremely high रहते हैं और monetary policy में जो government के influences रहते हैं वो generally आपके low रहते हैं क्योंकि RBI जो है वो क्या है एक independent body है वो consider करेगी इनको लेकिन उसमें government क influence जो आपका कम रहता है ठीक है तो ये basic basic आपके difference थे जो कि हमारे इसमें आते हैं ठीक है next आपका था exchange rate policy ठीक है exchange rate policy का मतलब क्या होता है कि हम जितना भी exchange rate के बारे में मैंने आपको बताया कि एक country की जो currency है उसको दूसरी की currency में कैसे change करना है तो इसको लेके जो हमारी policies है उस policy को हम क्या बोलते है exchange rate policy और वो जो policy है वो हमारी इसमें हमारा जो कुछ में fix रहता है कि हम जो वो किस तरीके से चीजों को कर सकते हैं तो ये जो policy हमारी रहती है वो उसको हम क्या बोलेंगे exchange rate policy ये हमारा जो interest rate है उस पे और हमारा जो हम currency को buy और selling करते हैं तो उस पे हमा ठीक है तो कई बार मतलब जो है हमारा कुछ अलगला country में अलगला system हमारे रहता है कई जगा हमारा fix system रहता है कि यह rate हमारे रहेगा कई बार आपका floating रहता है मतलब flexible रहता है according to the demand and supply तो मालोब for example आपका यह जो demand है और यह हमारी supply है तो इसके यहाँ पे हमारा rate fix कर दिया जाएगा अगर हमारी demand बड़ेगी तो हम उसके इसाप से अपना जो price है जो rate है हम अपना adjust कर लेंगे अगर हमारी supply में changes आएगा तो हम उसके इसाप से क्या कर लेंगे उसको adjust कर लेंगे तो इसको बोलते floating एक होता fix कर दिया कि यह हमारा rate रहेगा demand बड़े गटे supply गटे बड़े उससे हमारा कोई फरक नहीं पड़ेगा इसमें हमारी दो चीज़ आएंगे एक आपका आएगा devaluation एक आएगा appreciation devaluation का मतलब होता है आपकि export जो है उसको boost up करना economic growth के लिए और devaluation इससे जो वो आपकी inflation आपकी market में आ जाती है तो इसमें आप export जो है उसको boost up करते हो ठीक है और appreciation में आपका क्या रहता है कि raising the value of the exchange rate might the pursue of order to try and reduce the inflation rate मतलब आप जब appreciation हो जाता है तो उसको जो inflation rate है उसमें भी आपको फरक आपको देखने को मिलेगा ठीक है उसके बाद थी हमारी next आपके थी foreign investment policy foreign investment policy में हमारा क्या रहता है कि जितना भी हमारा FDI रहता है foreign के लिए क्या-क्या हमारे investment को लेके policy रहेंगे foreign का person कैसे हमारे आके investment कर सकता है और हमारे आका person foreign में जाके कैसे investment कर सकता है तो वो सारा आपका FDI related रहेगा ठीक है जितन भी foreigners हमारे हैं उनको लेके जो भी हमारी policy बनाई जाती है उसको हम बोलते है foreign investment policy ठीक है तो हम जो कितना liberal रहेंगे इन्वेस्टमेंट कहा कहा पर आपको allowed है कहा कहा पर allowed नहीं है तो यह सारा आपका foreign investment policy में आपका decide किया जाएगा किस कि sector में आपको allowed है, किसके sector में आपको allowed नहीं है, यह सारी चीज़े हम लोग discuss करेंगे, ठीक है, इसके साथ हमारा जो objective है, वो क्या रहता है, to maintain of the sustained growth in the productive and gain employment, मतब आपका जो growth है, ठीक है, और जो growth और आपकी जो productivity है, उसमें आपको कैसे increment लेकर आना है, वो हमारा जो foreign investment policy आपका आएग है, कि हमें जो international level का, जो हमारा competition है, उसको हम कैसे boost up करेंगे, तो यह चीज़े हमारी इसमें आ जाती है, ठीक है, उसके बाद हमारा यह जो, यह हमारा जो business environment का जो basic वाला जो topic है, उसके types वाला जो topic है, वो हमारा खतम हो गया, यह मैंने इसलिए बढ़ाया था, आपको detail में, economic environment को आपको detail में पढ़ना है, क्योंकि इस से related आपको question जो हो, जरूर देखने को मिलेंगे, इसके बाद जो हमारा topic स्टार्ट होगा, वो स्टार्ट होगा, हमारा environmental scanning and strategic management, कि हमारा जो environmental scanning है, वो क्या होता है, strategic management क्या होता है, इस से related कुछ policy पढ़ोगे, जैसे porter 5 force model है, porter general की strategy ह यह सारी आपकी sword analysis है, ठीक है, यह सारी analysis आप पढ़ोगे, तो environmental scanning का मतलब क्या होता है, environmental scanning का मतलब होता है, कि जहां पर हम और अपने business को कैसे environment को scan करेंगे, मतलब environment से related जितनी भी scanning होती है, मतलब हम उसको internal environment को scan करना, external environment को scan करना, और उसके इसाब से देखना है, कि वह क्या क चीज़े हमारी इसमें आ रही है, तो उस चीज़ को हम क्या बोलेंगे, environmental scanning बोलेंगे, ठीक है, तो इसमें एक definition आपकी दे हुई है, environmental scanning, entails scrutinizing the environment to identify action by the competitor, government union, मतलब जिसमें हमारे जो आसपास में जो चीज़े हमारी हो रही है, जिसमें जो environment में जो हमारा change हो रहा है, उस environment को scan कर करने के बाद, सबसे पहले आप क्या करते हो, environmental scanning करते हो, environment scanning, ठीक है, इसके बाद, policy formulation, उसके बाद, implementation, और implementation के बाद, review and control, review, ठीक है, तो review and control का जो हमारा काम रहता है, वो हमारा सबसे last रहता है, तो कई बार इसको sequencing भी आ जाती है, ठीक है, environmental scanning के कौन-कौन से तरीके हैं, कौन-कौन से methods हैं, तो इससे related आपके question आ जाता है, तो इससे ये वाला जो topic है, वो हम लोग next class में discuss करेंगे, इसके साथ हम हम लोग discuss करेंगे, और जो नीती आयोग है, वो हम लोग discuss करेंगे, that is also important part of the business environment, so guys, I hope you guys understand all the concept that we already discuss, like we discuss the basic component और basic introduction of the business environment, basic component of the business environment, like your internal environment, external environment, और उससे related जो भी हमारे economic condition क्या थे, economic system क्या थे, उसके characteristics क्या क्या, features क्या क्या थे, तो हमारी जो monetary policy, fiscal policy, यह सारी चीज़े हम लोगों ने यहां पर discuss करी, तो इसके बाद का जो topic रहेगा, वो हमारा environmental scanning और strategic management से related रहेगा, so thank you guys for watching us, and stay connected with us, तो हम लोग जल्दी आप से मिलेंगे, next part के साथ में, तो तब तक आप लोग इसके स section में आप type कर सकते हैं, जल्द ही मिलेंगे आपको next part के साथ में,